मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से प्रदेश भर में निकाली जा रही जन आक्रोश रथ यात्रा कटनी पहुँची। यात्रा में कटनी प्रभारी रमेश चौधरी और राष्ट्रीय सचिव संजय कपूर शामिल हुए। जन आक्रोश यात्रा के दौरान काफी संख्या में पदाधिकारियों, कार्यकर्ता सहित आम लोगों की भीड़ रही। वरिष्ठ नेता अमित शुक्ला ने बताया कि जनता का आक्रोश सड़कों पर नजर आ रहा है। कांग्रेस पूर्ण बहुमतों से अपनी सरकार बनाएगी।
आज इस जन आक्रोश यात्रा को लेकर के कटनी मुड़वारा विधानसभा 93 में बहुत ही कांग्रेस के हमारे जुझारू साथीगण उपस्थित रहे और बहुत ही उत्साहित रहे और हमारे कटनी शहर की जनता ये चाहती है कि अब ये सरकार बदलनी चाहिए, क्योंकि महँगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, युवाओं को कोई किसी प्रकार का रोजगार नहीं मिल रहा। मेडिकल की जो समस्या है, मांग चल रही है काफ़ी समय से हमारे कटनी में मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं खोला जा रहा है, जबकि कटनी से छोटे छोटे जिलों में मेडिकल कॉलेज खोला जा रहा है। इसी बात को लेकर के पूरा शहर आज कटनी का हमारे कांग्रेस पार्टी के साथ रहा। पूरा शहर में एक ऐसा माहौल लग रहा था जैसे पूरा शहर कटनी की जनता रोड पर।